आज हम most beautiful blouse design बनाने वाले हैं। ये डिज़ाइन बहुत प्यारी है गाइस, प्लीज़ आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैंने एक पट्टी ले ली है, उसकी जो चौड़ाई कम से कम तीन इंच आपको रखनी है। इस तरह से हमें फोल्ड करना है और एक इंच पर हमें सिलाई लगाना है। देख सकते हैं आप, एक इंच पर मैंने इस तरह से मार्क कर लिया है। इस तरह से मैं सिलाई लगाती हुई नीचे की ओर आगे बढ़ूँगी। इस तरह से हमें एक इंच की दूरी पर इस तरह से सिलाई लगाते हुए नीचे की ओर आना है। ये जो पट्टी मैंने एक बनाई है, कम से कम ऐसी पट्टियाँ दो से तीन हमें बनाना है। ये देखिए, एक पिन ले ली है मैंने, कॉर्नर पे पिन अटैच कर ली है। इस तरह से अंदर की ओर डालूँगी और फोल्ड कर लूँगी कपड़े को, आराम से फोल्ड हो जाता है ये। चाहो तो आप एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर सकते हो, लेकिन मेरे पास साड़ी का कपड़ा यानी कि पतला है, इसलिए मैंने जो एक्स्ट्रा है वो कट नहीं किया है। इस तरह से मैंने अच्छे से फोल्ड कर लिया है। आप देख सकते हैं पिन की सहायता से आराम से फोल्ड हो सकता है। चाहो तो आप चलिए, ऐसी पट्टियाँ मैंने ऑलरेडी दो से तीन इस तरह से बना के रखी है, आप देख सकते हैं। चलिए अभी हम नेक कंप्लीट करते हैं, लेकिन उससे पहले नेक को हमें इस तरह से फोल्ड करना है। आपका कोई भी डिज़ाइन हो नेक का, मेरा मटका शेप है, आप देख सकते हैं मैंने मटका डिज़ाइन बनाई है। चाहो तो आपके अगर दूसरी डिज़ाइन का भी blouse हो तो आप उसमें ये डिज़ाइन ऐड कर सकते हो। इस तरह से मैंने जो शेप का blouse है हमारा, वो शेप पहले हमें इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। अब हम एक इंच एक्स्ट्रा इस तरह से मार्जिन लेंगे, आप देख सकते हैं एक इंच एक्स्ट्रा इस तरह से मैंने निशान लगा लिया है। अब हम एक एक इंच की दूरी पर जैसा हमारा बाहर का गला है वैसे ही अंदर का जो शेप है वो देंगे। देख सकते हैं आप, कुछ इस तरह से एक एक इंच की दूरी पर निशान लगाते हुए मैं नीचे की ओर आ जाऊंगी और जो बाहर का हमारा शेप है नेक का, वही अंदर की ओर भी हमारा बनके कंप्लीट हो जाएगा। तो अच्छे से इस तरह से मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब मैं कैंची की सहायता से कट करूंगी, लेकिन उससे पहले हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेज कट करना है, ताकि जब हम ये नेक जब हम ये डिज़ाइनर नेक हमारे blouse वाले नेक को लगाए तो अच्छे से परफेक्ट लग जाए और जो एक्स्ट्रा हम पेज कट कर रहे हैं उसमें हमारी सिलाई आएगी। आप देख सकते हैं ये जो मैंने कट किया है उसके नीचे ही हम डिज़ाइन लेंगे, उसके ऊपर हमें डिज़ाइन नहीं लेना है। इस तरह से मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा पेज मैंने कट कर लिया है क्योंकि इसके ये सिलाई में ढक जाएगा। ये देखिए अंदर से भी मैंने इस तरह से कट कर लिया है। बस हमें ज़रूरत है एक इंच पेज की और कुछ भी नहीं। आप देख सकते हैं जो हमने निशान लगाया है एक एक इंच की दूरी पर, बस उसकी हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमारा जो पेज है वो कट होके तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से पट्टी हमें कट कर लेनी कम से कम डेढ़ इंच की, क्योंकि हम डिज़ाइन बनाने वाले हैं एक इंच की। डेढ़ इंच हम इसलिए लेंगे क्योंकि जो एक्स्ट्रा आधा इंच है वो नेक में सिलाई में दब जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह से सारी पट्टियाँ हम कट कर लेंगे। मैंने पट्टी अच्छे से कट कर ली है, आप देख सकते हैं। चलिए अब फटाफट से इसे पेज पर अटैच करते हैं। इस तरह से मैंने पेज पर धीरे धीरे सिलाई लगाकर अटैच किया है।
देखिए, आपको थोड़ा भी गैप नहीं छोड़ना है। इस तरह से एक दूसरे के पीछे लाइन से हमें लगाते हुए, सिलाई लगाते हुए आगे की ओर बढ़ना है। तो इस तरह से एक एक करके धीरे धीरे आप पहले आगे की ओर सिलाई लगाएँ, फिर पीछे। इस तरह से मैंने पूरे घेरे पर सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, चाहो तो आप डायरेक्ट डिज़ाइन बना सकते हो पहले ही, लेकिन मैं सबसे लास्ट में डिज़ाइन बनाऊँगी, इसलिए मैं थोड़ा सा कपड़ा लूज छोड़ूँगी। क्योंकि ये देखिए, ये पेन रखी मैंने। अब पेन को रख के जो कपड़ा हमारा थोड़ा सा ढीला पड़ रहा है, हमको उस कपड़े को लूज़ ही रखना है। ये देखिए, इस तरह से मैंने पेन को थोड़ा सा अटैच कर लिया है ताकि हमारा जो आ, कपड़ा हम थोड़ा सा ढीला रखेंगे ताकि हमारी जो डिज़ाइन है वो परफेक्ट बने। आप चाहो तो बिना पेन की सहायता से डायरेक्ट भी सिलाई लगा सकते हो, लेकिन जो बिगनर्स होते हैं उन्हें डिज़ाइन बनाने में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन अगर आप इस तरह से पेन की सहायता से थोड़ा सा कपड़ा लूज़ करोगे फिर सिलाई लगाओगे तो आप बाद में जो डिज़ाइन बनाने वाले हो वो बहुत परफेक्ट बन के तैयार होने वाली है। इसलिए अगर आप पेन की सहायता से इस तरह से नहीं करना चाहते हो तो आप इज़िली थोड़ा थोड़ा कपड़ा ढीला छोड़ते हुए आगे की ओर आप सिलाई लगा सकते हो। बचा हुआ कपड़ा आप इस तरह से छाँट ले। सेंटर में भी हम छाँट लेंगे क्योंकि हम सेंटर में थोड़ी सी मोटी वाली पाइपिंग करने वाले हैं, क्योंकि जो आइट साइड के दोनों कॉर्नर है वो अच्छे से ढक जाएँगे। इस तरह से थोड़ा सा तिरछा मैंने इस तरह से कपड़ा कट कर लिया है। एक किनारा मैं फोल्ड करके सिलाई लगा लूँगी। जैसे हम पाइपिंग करते हैं और कपड़ा कट करते हैं ना, सेम उसी तरह से हमें कपड़ा कट करना है, यानी कि तिरछा। तो एक किनार मैंने उसके फोल्ड कर लिए। इस तरह से हमें लगाते हुए नीचे की ओर आगे बढ़ना है। चलिए मैं फटाफट आपको लगा के बता देती हूँ। देखिए, इस तरह से हमें रखना है। यहाँ पे हमें जो सुई है वो रोकनी है। देखिए, इस तरह से अंदर की ओर मैंने सुई रोकी, टर्न किया। अब मैं ये जो बीच का जो मटका गला है उसको कवर करते हुए इस तरह से सिलाई लगाते हुए आगे की ओर बढ़ जाऊँगी। आप देख सकते हैं इस पाइपिंग को हम अंदर की ओर पूरी लगा लेंगे। कुछ इस तरह से धीरे धीरे हमें राउंड शेप में लगाना है। ये देखिए, ऊपर तक हम लगा लेंगे। मैंने लगा लिया है अच्छे से। छोटे छोटे आप नोचेस भी लगा सकते हो ताकि हम जब कपड़े को फोल्ड करें तो आसानी से पाइपिंग बनके तैयार हो जाए। तो देखिए, कुछ इस तरह से हमें कपड़े को फोल्ड करना है अंदर की ओर। ये देखिए, इस तरह से मैं अंदर की ओर फोल्ड करूँगी कपड़े को और फिर एक ऊपर से हम सिलाई लगा लेंगे। आप देख सकते हैं। चलिए फटाफट से हम एक सिलाई लगा सकते, लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमें सिलाई लगाना है। अब देखिए, पीछे मैंने इस तरह से कपड़े को फोल्ड किया है और ऊपर से सिलाई लगाया है। इस तरह से आप मोटी भी पाइपिंग कर सकते हो या फिर पतली भी पाइपिंग कर सकते हो, जैसे आपको ठीक लगे। या फिर पाइपिंग के बाद में आप पतली सी गोल्डन लेस भी लगा सकते हो, बहुत सुंदर लगती है लगने के बाद। मैंने इससे पहले वाले वीडियो में लगा के बताया है आपको। तो चलिए फटाफट से मैंने पाइपिंग बना ली है। कुछ इस तरह से हमारी पाइपिंग कंप्लीट हो चुकी है।
लास्ट में वही करना है प्रोसेस जो हमने फर्स्ट में की थी। जो सुई होती है वो किनारे पे अंदर की ओर रख कर इस तरह से हमने राउंड शेप दे दिया है। अब हम सेंटर में निशान लगा लेंगे। आप देख सकते हैं डिज़ाइन के सेंटर में मैंने अच्छे से निशान लगा लिया है ताकि हमें सेंटर का पता चलेगा इस। तो हमें कभी भी डिज़ाइन blouse को लगाना हो तो आप सेंटर से ही स्टार्ट करना है लगाना, राइट साइड से स्टार्ट नहीं करना है क्योंकि वो टेढ़ी लग जाती है या फिर ऊपर नीचे हो सकती है। तो ये इस तरह से मैंने सेंटर में सबसे ऊपर मैंने इस तरह से सुई लगा ली है। अब सेंटर में सुई को रखकर अच्छे से राउंड शेप में सिलाई लगाते हुए ऊपर की ओर आ जाऊंगी। आप देख सकते हैं हमारी कितनी परफेक्ट सिलाई लग के तैयार हो रही है। लास्ट में हम इस तरह से सुई को निकाल कर अच्छे से डबल सिलाई लगा लेंगे ताकि ये जल्दी निकले ना। तो जैसे मैंने फर्स्ट में किया था वैसे ही मैं सेकंड में भी करूँगी। इस तरह से पिनअप कर लेना है हमें। अब हम अच्छे से राउंड शेप में सिलाई लगा लेंगे। सेंटर से स्टार्ट करना है हमें सिलाई लगाना और आगे की ओर धीरे धीरे कुछ इस तरह से हमें बढ़ना है। तो आप देख सकते हैं जो हमारी साड़ी है वो हमारी साड़ी है वो पिंक कलर की है और जो साड़ी से मैच कपड़ा है वही हमने सेंटर में लगाया है। तो देखिए इस तरह से जो हमारा कंप्लीट है सिलाई लगा के हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम पेज को भी निकालेंगे, लेकिन पेज को हम लास्ट में निकालेंगे। पहले हम इसको अच्छे से छोटे छोटे मोती लगा लिए, लेकिन उससे पहले एक पतली सी लेस मैंने लगा ली थी क्योंकि थोड़ा सिंपल लग रहा था ये नेक, इसलिए एक पतली सी नेक मैंने कुछ इस तरह से जो नेक में डिज़ाइन है इस तरह से लेस वाली लगा ली थी। आप देख सकते हैं पतली सी लेस हमें इस तरह से लगा लेना है। चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन मैं लगा लूँगी। दोनों किनारों पे हम डोरे लगाएंगे, लेकिन देखिए मोती लगाने की प्रोसेस कुछ इस तरह से। सबसे पहले हमें सेंटर का कपड़ा पकड़ना है, फिर राइट साइड के दोनों किनारों को आपस में इस तरह से मिला देना है। बहुत आसानी से हमारे जो मोती है वो लग के तैयार हो जाते हैं। कुछ इस तरह से मेरे पास बटन भी है, मोती भी, आप कुछ भी लगा सकते हो, आपके जिससे आपको ठीक लगे आप लगा सकते हैं। देखिए आप ध्यान से देखिए हमें किस तरह से डिज़ाइन बनाना है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि जो ऊपर मैंने एक पट्टी लगाई है उसका एक किनारा थोड़ा दब गया है पाइपिंग में, तो कोई चिंता वाली बात नहीं है। पाइपिंग में अगर दब गया हो तो कोई नहीं है, हम डायरेक्ट इस तरह से छोटी छोटी चुन्नस दे के ये डिज़ाइन को बना सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने इस तरह से धागा खींचा और हमारी डिज़ाइन बनके तैयार। अब हम क्या करेंगे, एक छोटा सा मोती वाइट वाला ले लेंगे। इस तरह से सेंटर में मोती को अटैच करके इस तरह से आप एक गठन लगा सकते हो। हमारा मोती लग के तैयार हो चुका है। अब हम सेकंड भी वैसा ही करेंगे जैसे हमने फर्स्ट किया। अब आप इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आपको अच्छे से फिटिंग में मोती लगाना है तो लास्ट में एक नोट लगाना ज़रूरी है। तो इस तरह से आपको गठान लगाना होती है लास्ट में। ये देखिए इस तरह से हमारा परफेक्ट मोती लग के तैयार हो गया है। चलिए मैं आपको सेकेंड लगाना बता देती हूँ। सेंटर में हमें पकड़ना है, राइट साइड के दोनों किनारों को सेंटर में फोल्ड करना है, एक गठान बनाना है हमें, फिर मोती डाल के इस तरह से जैसा हमने फर्स्ट किया ना वही प्रोसेस हमें सेकंड में भी करनी है। तो इस तरह से धीरे धीरे करके मैंने सारे मोती लगाना स्टार्ट कर दिए है। आप देख सकते हो सेंटर में पकड़ना है, राइट साइड में पकड़ना है। अब एक नोट हमें डाल देनी है। मैं अच्छे से क्लियर है आपको पास से बता रही हूँ। कुछ इस तरह से एक नोट हमें डाल देना है पहले। ये देखिए कितने अच्छे से परफेक्ट हमारे एक नोट डल गई है। तो गाइस कपड़े को हमने थोड़ा सा लूज़ छोड़ा है। इसका फ़ायदा यही है कि जो हम अंदर सेंटर में डिज़ाइन बना रहे हैं वो डिज़ाइन बहुत परफेक्ट बनती है। जब हम दोनों किनारों को आपस में फोल्ड करके सेंटर में ला रहे हैं तो किसी प्रकार का तनाव महसूस नहीं हो रहा है। देखिए मैंने सारे जो डिज़ाइन है वो बना के रेडी कर लिए हैं। सेंटर में जो धागे दिख रहे होंगे आपको, ये जो धागे दिख रहे हैं इसे भी हम कैंची की सहायता से बाद में कट कर लेने वाले हैं। ये देखिए ये जो पेज है इसे हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये पेज, इसे हम अच्छे से निकाल लेंगे। जो भी हमने एक्स्ट्रा पेज लगाया है अच्छे से उसे निकाल लेना है। धीरे धीरे कर कर पेज को निकाल लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से पेज हमने निकाल लिया है। आप देख सकते हैं हमारी डिज़ाइन कितनी प्यारी लग रही है, कितनी सुंदर लग रही है। परफेक्ट है हमारी डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। मैं फटाफट से ये जो धागे लग रहे हैं ना इसको निकाल लूँगी। देखिए धागे निकाल के कितना प्यारा लग रहा है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो ना गाइस तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा।